हलो बच्चो आज हम बात करेंगे करोना वाइरस पे जो कि आप लोगों को पता है ये बिमारी फैली हुई है इसके बारे में आज हम कुछ लाइने लिखेंगे कि ये क्या है कैसे फैलता है हमें क्या करना चाहिए करोना वाइरस का संबंद वाइरस के ऐसे परिवार से है जिसके संकर्मन से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है इस वाइरस को पहले कभी नहीं देखा गया इस वाइरस का संकर्मन दिसंबर में चीन के वुहान में शुरू हुआ है ये वाइरस एक व्यक्ती से दूसरे व्यक्ती में फैलता है इस समय करोना वाइरस का कोई इलाज नहीं है जैसे ये वाइरस हो जाता है उसे जब तक वै ठीक ना हो जाए तब तक उसे दूसरों से अलग रहना होता है स्वास्थ वंत्राले के मुताबिक इस वाइरस में हाथों को साबुन से धोना चाहिए हैंड रब का इस्तमाल करना चाहिए बच्चों हैंड रब यहां पे हैंड सैनिटाइजर जो आप यूज करते हो वो है मास्क पहनना चाहिए करोना से बचने के लिए घर से बाहर ना जाएं घर में महमान ना बुलाएं ओफिस, स्कूल या मंदिर ना जाएं अतैक घर पर ही रहें करोना से बचे रहें ये था हमारा करोना वाइरस पे कुछ शब्द इसको अब आप अपनी कोपियों पर लिख सकते हैं रहें करोना से दिने करोना दर्द dijo इसले और हमारा को